Hello friends, how are you. स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज का जो टॉपिक लेकर आया हूँ वो प्रीवियस जो टॉपिक, मेरा लास्ट जो टॉपिक था corneal ulcer, जिसमें मैं आधा टॉपिक को कवर पाया, कर पाया था। इस वीडियो में मैं उसी वीडियो को आगे कंटिन्यू करने जा रहा हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा symptoms of corneal ulcer, corneal ulcer के लक्षण क्या-क्या हो सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा complications of corneal ulcer, corneal ulcer का क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन है उसके बारे में इस वीडियो में आपको बताऊंगा। And lastly treatment of corneal ulcer, corneal ulcer का ट्रीटमेंट हम लोग कौन-कौन से मेडिकेशन, मेडिसिन से कर सकते हैं या फिर ड्रग से कर सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। And lastly treatment of complications corneal ulcer, corneal ulcer का जब कॉम्प्लिकेशन हो जाएगा तो उसका ट्रीटमेंट हम कैसे करेंगे। तो चलिए बिना किसी देर किए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो let's start our topic now, corneal ulcer. इस स्लाइड के साथ हम अपने प्रीवियस वीडियो को क्या करते हैं, टॉपिक को कंप्लीट करते हैं जो बच गया था। तो यहाँ पर देखते हैं बैक्टीरियल symptoms. अगर बैक्टीरियल अल्सर किसी को हो जाए, बैक्टीरियल Kerittis या बैक्टीरियल corneal ulcer किसी को हो जाए, तो पेशेंट्स क्या-क्या कंप्लेन लेके हमारे क्लिनिक में पहुंचेगा, तो वही symptoms कहलाता है। तो अगर बैक्टीरियल रहेगा तो बेसिक देखिए, पहला पेन एंड इरिटेशंस। बैक्टीरियल वाला जो पेशेंट रहेगा बैक्टीरियल corneal ulcer से इन्फेक्टेड पर्सन, उसका आंख में क्या होगा, बहुत पेन होगा और इरिटेशंस होगा एंड ब्लरिंग विजन। दूसरा जो है आपको क्या होगा, धुंधला दिखाई देगा। पेशेंट बोलेगा कि हमें धुंधला दिखाई दे रहा है दूर में और नज़दीक में। तीसरा फोटोफोबिया भी हो सकता है। फोटोफोबिया मीन्स, फोटोफोबिया कहने का मतलब, मतलब वो कोई लाइट वाली चीज़ें देखेगा तो उसे लाइट देखने का मन नहीं करेगा, रोशनी में जाने का मन नहीं करेगा, लाइट से उसको प्रॉब्लम होती है, थोड़ा-थोड़ा फील होता है, तो उसे हम फोटोफोबिया कहते हैं। फिर क्या होगा, रेडनेस होगा। बैक्टीरियल corneal ulcer वाले पेशेंट्स का आँख क्या हो जाएगा, लाल हो जाएगा और माइल्ड वाटरिंग होगा, हल्का हल्का पानी भी चलता है और म्यूकस, म्यूकोपुरुलेंट डिस्चार्ज होता है, आँख से कीचड़ निकलता है। और बहुत सारा पेशेंट में देखा गया है कि आईलिड स्वेल कर जाता है, यानी आईलिड स्वेलिंग, जैसा कि आपको इमेज के थ्रू दिखाया गया है। Symptoms को, बैक्टीरियल symptoms होंगे तो ये सारे चीज़ प्रेजेंट रहेंगे पेशेंट में। देन हम अब बात करेंगे वायरल symptoms के बारे में। corneal ulcer का वायरल symptom जब होगा तो पेशेंट्स क्या-क्या कंप्लेन लेकर आएगा हमारे पास। तो सबसे पहला है discomfortable and gritty feeling. Discomfortable उसको लगेगा और आँख ऐसा फील होगा, बोलेगा कि आँख में उसका कुछ गड़ रहा है, गड़ने जैसा फीलिंग होगा। सेकेंड है ब्लरिंग ऑफ विजन, अल्सर के कारण उसको दूर में और नज़दीक में क्या धुंधला दिखाई देगा, उसे हम ब्लरिंग ऑफ विजन कहते हैं। फिर फोटोफोबिया, लाइट देखने में लाइट को टॉलरेट नहीं कर पाएगा अल्सर वाला पेशेंट, जैसे ही लाइट या अधिक रोशनी आँख के पास आएगी वो उससे दूरी बनाने का प्रयास करेगा। चौथा रेडनेस, वायरल वाले पेशेंट में आपको लाल आँख दिखाई देगा, ठीक। और एक और पॉइंट है इसमें एक्सेसिव वाटरिंग, जो वायरल का जो वायरल corneal ulcer रहेगा वैसे पेशेंट में सबसे ज़्यादा क्या होगा, एक्सेसिव वाटरिंग होगी, बहुत ज़्यादा पानी चलेगी एक्सेसिव अमाउंट में, तो हम पता कर लेंगे कि ये वायरल से इन्फेक्शस है। एंड लास्ट पॉइंट देखिए कि माइल्ड पेन, वायरल वाला पेशेंट्स में वैसे तो जब वैसे तो ज़्यादा पेन नहीं होता है, लेकिन कुछ कुछ पेशेंट में क्या होता है, हल्का से हल्का दर्द होता है। देन हम अब बात करेंगे फंगल Symptoms के बारे में। corneal ulcer जब फंगल corneal ulcer होगा तो उसका क्या क्या Symptoms होगा। तो सबसे पहला ब्लरिंग ऑफ विजन्स, अल्सर के कारण उसको दूर और नज़दीक में धुंधला दिखाई देगा। आईलिड स्वेलिंग, फंगल वाले पेश फंगल corneal ulcer वाले पेशेंट में क्या होता है, आईलिड जो होता है हल्का सूजा हुआ दिखेगा। पेन एंड इरिटेशंस, दर्द भी होगा और काफ़ी उसको इरिटेट इरिटेशन महसूस होगी। फिर एक और पॉइंट देखिए कि रेडनेस, आँख भी लाल हो जाता है फंगल वाले पेशेंट में। And photophobia, photophobia means light tolerate नहीं कर पाता है, जितना वो सोचेगा कि हम रोशनी से दूर रहें। देन अब हम बात करेंगे कॉम्प्लिकेशंस ऑफ corneal ulcer. अगर corneal ulcer को सही समय पर हम ट्रीट नहीं करेंगे तो उसके कारण कुछ और भी डिजीज़ एंड डिसऑर्डर हो सकता है, कुछ और भी नुकसान हो सकता है। तो अब हम कॉम्प्लिकेशंस के बारे में पढ़ते हैं कि क्या होता है। तो complications of corneal ulcer can be describe under two heading, मतलब corneal ulcer के कॉम्प्लिकेशंस को दो भाग में बांटा गया है। पहला है बिफोर परफोरेशन, दूसरा है दूसरा है आपका आफ्टर परफोरेशंस। कॉम्प्लिकेशंस को यही दो हेडलाइन से डिस्क्राइब किया गया है, before perforations and after perforations. Before perforations कहने का मतलब मतलब कॉर्निया परफोरेट होने से पहले का कॉम्प्लिकेशंस एंड कॉर्निया का परफोरेट होने के बाद का कॉम्प्लिकेशंस। अब परफोरेशन मतलब अगर corneal ulcer हुआ कॉर्निया में और कॉर्निया परफोरेट नहीं हुआ है, मतलब कॉर्निया में छेद नहीं हुआ इन्फ्लामेशन से पहले, तो वो हो गया बिफोर परफोरेशन। अगर कॉर्निया में छेद हो गया, परफोरेट हो गया कॉर्निया, तो वो हो गया आपका आफ्टर परफोरेशंस। देन हम corneal ulcer का परफोरेशंस पढ़ेंगे बिफोर परफोरेशंस, मतलब परफोरेट होने से पहले का कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हो सकता है corneal ulcer के कारण। तो पहला है आपका एंटीरियर यूवीआइटिस हो सकता है, मतलब यूवीएल ट्रैक में इन्फ्लामेशन हो सकता है, उसे हम एंटीरियर यूवीआइटिस कहते हैं, ठीक।
हाइपोपियोन, एंटीरियर चैम्बर में पस का इन्फ्लामेशन या पस का जम जाना हाइपोपियोन कहलाएगा। Secondary glaucoma, secondary glaucoma means associated with other ocular और सिस्टमैटिक डिसऑर्डर। किसी और ओकुलर बीमारी के कारण या सिस्टमैटिक डिसऑर्डर के कारण क्या होता है, सेकेंडरी ग्लूकोमा हो जाता है। तो आपको बिफोर परफोरेशंस में क्या हो जाएगा, सेकेंडरी ग्लूकोमा हो जाएगा। फिर है आपका डिस्मेटोसिले। डिस्मेटोसिले मतलब जो कॉर्निया का लेयर होता है डेसिमेंट, वो क्या होता है, उखड़ जाता है। And corneal scarring, corneal scarring जो होता है ज़्यादातर कॉर्निया हील करने के बाद होता है। जब कॉर्न जख्म ठीक हो जाएगा, corneal ulcer अगर ठीक हो गया कॉर्निया पर, तो वो तीन प्रकार का स्कार छोड़ता है, दाग छोड़ता है कॉर्निया पर। पहला नेबुला, दूसरा मेकुला और तीसरा ल्यूकोमा। ये तीन तरीके का स्कार है जो कॉर्निया पर दिखेगी आफ्टर corneal ulcer हीलिंग। अब देखेंगे हम after perforations complications. After perforations complications में सबसे जो पहला है एंटीरियर साइनेकिया। इमेज के थ्रू मैं आप सारा कुछ समझाने का प्रयास करूंगा, लेकिन समझिए एंटीरियर साइनेकिया क्या होता है। आयरिस जो है जाकर कॉर्निया से चिपक जाएगा परफोरेशंस के कारण, या जो आयरिस है वो जाकर लेंस से चिपक जाता है, स्टिक हो जाता है, उसे हम साइनेकिया बोलते हैं, जैसा कि इमेज में आपको दिखाई दे रहा है। दूसरा देखिएगा आयरिस प्रोलैप्स हो सकता है। corneal ulcer और कॉर्निया परफोरेट हो जाने के बाद आयरिस प्रोलैप्स हो जाता है। वैसे तो आयरिस बिल्कुल इरेगुलर दिखता है, आयरिस बिल्कुल टूट जाता है। तीसरा पॉइंट देखिएगा एडहेरेंट ल्यूकोमा। कॉर्नियल परफोरेट होने का कारण क्या हो जाएगा, बिल्कुल अधेरेंट ल्यूकोमा हो जाएगा, चारों तरफ ओपेसिटी नजर आएगी आपको। एंड फोर्थ पॉइंट देखिए कॉम्प्लिकेटेड कैटरेक्ट हो सकता है, परफोरेशंस के कारण उस आँख में मोतियाबिंद हो जाएगा। फिर next point subluxations of the lens. Perforations के कारण लेंस अपने जगह से हिल करके क्या हो जाएगा, सबलक्सेट हो जाएगा, प्यूपिलरी एरिया में ना दिख करके कहीं भी जा सकता है। और लेंस अपनी जगह से हिल जाना को हम क्या बोलते हैं, सबलक्सेशन बोलते हैं। एंड एंटीरियर स्टेफाइलोमा हो सकता है, एंड इंडोप्थेल्माइटिस हो सकता है, एंड थेसिस बल्बी हो सकता है। ये सारा, ये तीनों इमेज जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आपका एंटीरियर स्टेफाइलोमा का, ये इंडोप्थेल्माइटिस का एंड थेसिस बल्बी का। अगर corneal ulcer परफोरेट हो गया, अगर corneal ulcer परफोरेट हो गया तो ये सारा कॉम्प्लिकेशंस हो सकता है। देन फाइनली अब हम बात करते हैं treatment of corneal ulcer. Corneal ulcer का ट्रीटमेंट हम कैसे कर सकते हैं, तो सबसे पहले बैक्टीरियल corneal ulcer को कैसे हम इलाज कर सकते हैं, तो इसके दो मेथड, पहले लोकल थेरेपी एंड दूसरा सिस्टमेटिक थेरेपी। तो हम बात करते हैं लोकल थेरेपी। पहले हम जो हो क्या करेंगे, लोकल थेरेपी देंगे, जिसमें antibiotic monotherapy अब एंटीबायोटिक मोनोथेरेपी क्या होता है, मतलब ऐसा एंटीबायोटिक सिंगल एंटीबायोटिक से क्या करेंगे हम, बैक्टीरियल corneal ulcer को ठीक करने का प्रयास करेंगे। इसमें सबसे ऊपर है आपका फ्लोरोक्विनोलोन्स आई ड्रॉप्स, ये एंटीबायोटिक का एक, इसमें जो फ्लोरोक्विनोलोन्स है वो आपका एंटीबायोटिक का एक क्लास है जिसके अंदर आते हैं ये सारे ड्रॉप्स, जैसे moxifloxacin, ciprofloxacin, ofloxacin, levofloxacin and gatifloxacin. ये सारे फ्लोक्सासिन्स आते हैं इस क्लास के अंदर। तो लोकल थेरेपी जब देंगे हम बैक्टीरियल corneal ulcer का तो हम फ्लोरोक्विनोलोन्स आई ड्रॉप्स लिखेंगे। इसके अलावा एक और पॉइंट देखिए, एंटीबायोटिक डुओ थेरेपी। इससे पहले हम मोनोथेरेपी दे रहे थे, सिंगल कंसंट्रेटेड एंटीबायोटिक ड्रॉप। ये जो डुओ थेरेपी है इसमें दो एंटीबायोटिक का मिक्सचर रहता है जिसे हम डुओ थेरेपी बोल रहे हैं। कंपोजिशन या combinations of two fortified antibiotic, इसमें दो गो एंटीबायोटिक मिक्स करके एक दवा बनाया जाता है, such as cephalosporin and aminoglycoside. जैसे सिफेलोस्पोरिन भी आपका बिलोंग एक क्लास है, अमीनोग्लाइकोसाइड भी एक क्लास है, दोनों को मिक्स करके एक दवा तैयार करेंगे, वैसा दवा हम लिखेंगे इसमें। इसके बाद हम एडिशनल ड्रग्स चला सकते हैं। एडिशनल ड्रग्स कहने का मतलब अगर आवश्यकता हो तो वैसे दवा हम दे सकते हैं, जैसे साइक्लोप्लेजिक ड्रॉप्स। साइक्लोप्लेजिक ड्रॉप्स में जो आते हैं वो देखिए एट्रोपिन, इमेज में भी दिख रहा है आपको, होमेट्रोपिन एंड साइक्लोपेंटोलेट। ये दवा एडिशनल्स के रूप में चलाया जाता है कि corneal ulcer अगर हो गया है सीवियर वाला तो कुछ कॉम्प्लिकेशंस ना हो जाए, जैसे क्या बोलते हैं उसको, एंटेरियर साइनेकिया, पोस्टेरियर साइनेकिया ना हो जाए, उस चीज़ से क्या करता है ये साइक्लोप्लेजिक ड्रग्स मदद करता है, प्रिवेंट करता है। और अगर किसी अल्सर में साइनेकिया फॉर्म हो गया है तो ये साइक्लोप्लेजिक ड्रग्स उस साइनेकिया को ब्रेक करने का भी काम करता है, तोड़ने का भी काम करता है। साइक्लोप्लेजिक ड्रग्स यूज़ करने से उसका प्यूपिल क्या हो जाएगा, डायलेट हो जाएगा। अब हम देखेंगे सिस्टेमिक एंटीबायोटिक थेरेपी। इससे पहले जो देखा वो लोकल थेरेपी थी, एक लोकल थेरेपी से दवा चलाएंगे और दूसरा सिस्टेमिक एंटीबायोटिक चलाएंगे। सिस्टेमिक मतलब टैबलेट्स के फॉर्म में हम दवा प्रिस्क्राइब करेंगे। इसमें सबसे ऊपर है आपका ciprofloxacin, ceftriaxone, amoxiclav and cefuroxime and tetracycline and doxycycline. ये कुछ दवा है जिसका हम इस्तेमाल बैक्टीरियल corneal ulcer में सिस्टमेटिक रूप से करते हैं, टैबलेट के फॉर्म में करते हैं। Then अब हम देखेंगे कि वायरल corneal ulcer को कैसे ट्रीटमेंट करते हैं, कैसे ट्रीट करते हैं। तो इसमें भी सेम है, लोकल एंड सिस्टमेटिक। पहले जब लोकल देंगे तो एंटीवायरल ड्रग्स चलता है इसमें। तो लोकल एंटीवायरल ड्रग्स सबसे जो कॉमन है acyclovir three percent ointment five times per day and ganciclovir zero point one five percent gel five times daily.
इसमें मुख्य रूप से जो असाइक्लोविर ऑइंटमेंट दिख रहा है, ये आपका आई ड्रॉप्स के फॉर्म में भी आता है। तो वायरल कॉर्नियल अल्सर से जो पेशेंट अफेक्टिव रहेंगे वैसे पेशेंट को हम ये ड्रॉप्स लिख सकते हैं, ऑइंटमेंट लिखते हैं और उसको बोलते हैं दिन भर में पाँच टाइम लगाने के लिए, कम से कम पंद्रह दिन तक। और दूसरा गैनसाइक्लोविर भी आपका जेल के फॉर्म में है, इसको भी दिन भर में पाँच बार उसको लगाने को बोलेंगे। उसके अलावा हम कुछ एडिशन ड्रॉप देते हैं, जैसे साइक्लोप्लेजिक बहुत सारा कारणों से, जैसे एट्रोपिन, होमेट्रोपिन हो गया, एंड एंटीबायोटिक मॉक्सीफ्लोक्सासिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन और ओफ्लोक्सासिन, इसके अलावा हम दे सकते हैं। अब सिस्टेमिक वायरल ड्रग्स जो चलाएंगे वो है भी वो भी आपका असाइक्लोविर है। असाइक्लोविर जो है आपका वो टू टू हंड्रेड से फोर हंड्रेड एम जी का टैबलेट आता है, जिसे हम दिन भर में पाँच बार खाने को पेशेंट को बोलेंगे पाँच से दस दिन तक। और इसी का एक ब्रांड है जैसे फैमसाइक्लोविर। ये दो ड्रग्स है जो अवेलेबल हैं अलग अलग डोज के अनुसार, जैसा कि आपको इमेज में दिखाई दे रहा है। ये जो असाइक्लोविर का जो टैबलेट है यानी वायरल टैबलेट जो है वो कितना एम जी का है, फोर हंड्रेड एम जी का है। कई जगह मार्केट में एट हंड्रेड एम जी का भी डोज उपलब्ध है जो अलग डिजीज़ के लिए है। Then lastly fungal corneal ulcer. और फंगल कॉर्नियल अल्सर का ट्रीटमेंट हम कैसे करेंगे, तो इसमें भी local therapy and systematic therapy. सबसे पहले इसमें लोकल थेरेपी में हम क्या करेंगे, तो पहला point removal of the epithelium. इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो सबसे बाहरी स्ट्रक्चर कॉर्निया का सबसे बाहरी स्ट्रक्चर जो एपिथेलियम पर इनफिल्ट्रेट हो गया, फर्दर इनफिल्ट्रेट, जब हम फंगस का साइन बता रहे थे तो उसमें इमेज के थ्रू दिखाए थे, और यहाँ पर भी इमेज के थ्रू देखिए। इस चीज़ को हम क्या करेंगे, पहले हम रिमूव करेंगे इसको। इसको स्क्रेप करने के बाद हम क्या करेंगे, एंटी फंगल ड्रॉप्स अप्लाई करेंगे, जैसे amphotericin B, econazole, voriconazoles and natamycin. ये ड्रॉप देंगे तब जा कर के उसका फंगल वाला अल्सर ठीक होने का चांस है। नहीं तो अगर बिना हम उसको एपिथेलियम रिमूव किए अगर दवा डालते तो उसका कोई इफेक्ट आइज़ पर नहीं पड़ता। इसके अलावा इंट्राकोनाजोल का आई ऑइंटमेंट भी आता है, उसको भी हम प्रिस्क्राइब कर सकते हैं पेशेंट्स में एट बेड टाइम, रात में सोते समय। अब इसका सिस्टेमिक थेरेपी देखिए, तो एंटी फंगल का कुछ सिस्टेमिक टैबलेट्स आते हैं, जैसे टैबलेट इंट्राकोनाजोल आता है, वोरिकोनाजोल्स का भी टैबलेट आता है एंड फ्लूकोनाजोल का भी टैबलेट आता है। इंट्राकोनाजोल 200 mg का रहता है, वोरिकोनाजोल 400 mg का एंड फ्लूकोनाजोल 200 mg का। अब इसमें जो सबसे ऊपर है इंट्राकोनाजोल, उसको हम पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब करेंगे डेली खाने को, और रोज़ाना 100 mg इसमें से डोज घटा देंगे हम। बेसिकली ये दो दिन का डोज होता है। पहले दिन अगर किसी को प्रिस्क्राइब करेंगे तो 200 mg का उसको खाने को बोलेंगे दिन में एक बार, एंड अगले दिन जब उसको खाने को बोलेंगे तो 100 mg खाने को बोलेंगे दिन भर में एक बार।
देन अगर हम वोरिकोनाजोल टैबलेट लिखते हैं 400 हंड्रेड एम जी का, तो पेशेंट्स को इसको सुबह शाम खाने को बोलेंगे हम एक दिन में। और अगर 200 हंड्रेड एम जी का हम वोरिकोनाजोल का टैबलेट लिखेंगे तो इसको भी सुबह शाम खाने को बोलेंगे डेली कुछ दिन तक। एंड लास्टली फ्लूकोनाजोल का टैबलेट 200 हंड्रेड एम जी फॉर्म में आता है, इसको भी सुबह शाम खाने को बोलेंगे कुछ दिन तक। Then lastly treatment of complications. Complications का इलाज कैसे करेंगे, तो कॉम्प्लिकेशन में बताया ना कि before perforation and after perforations हो जाता है कॉम्प्लिकेशंस के कारण, तो उस परफोरेशंस का मैनेजमेंट कैसे करें, कैसे इसका इलाज करें, उसके बारे में बता रहा हूँ। पहला, tissue adhesive glue with bandage contact lens. हमारे पास ऐसे कॉन्टैक्ट लेंस होते हैं जो क्या होता है, ग्लू के माध्यम से टिश्यू टिश्यू के कॉर्निया के फ्रंट सरफेस पर उसको चिपका देंगे, जिससे उसका परफोरेशन रुक जाएगा। दूसरा है कि कॉर्नियल पैच ग्राफ्ट, कॉर्नियल को क्या कर देंगे, पैच कर देंगे, ग्राफ्टिंग करने के बाद उसको पैच कर देंगे। ओक्लूसिव सरफेस रिपेयर टेक्निक, इसमें क्या करेंगे, जो सरफेस आपका जहाँ से लीक है या जहाँ से परफोरेट है उस चीज़ को ठीक करने का प्रयास करेंगे। इसमें भी हम सेम चीज़ पैड एंड बैंडेज अप्लाई कर देंगे। और देन लास्टली फ्लूकोनाजोल का टैबलेट चला देंगे सुबह शाम कुछ दिन तक। यही हुआ।
And I've heard of a love that comes once in a lifetime.